नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में अगरबत्ती देखना कैसा होता है, सपने में अगरबत्ती जलाना कैसा होता है, सपने में अगरबत्ती की विभिन्न अवस्थाएँ हमारे जीवन पर क्या प्रभाव डालती हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिख दें। अब चलिए बात कर लेते हैं सपनों की। तो हमारा स्वप्न शास्त्र कहता है सपने हमारे भविष्य का दर्पण होते हैं। सपने हमें बताते हैं कि आने वाले समय में हमारे जीवन में कौन सी घटनाएँ घट सकती हैं और इन घटनाओं का असर आपके जीवन पर कैसा हो सकता है। ऐसे ही एक सपना होता है जिसमें हम अगरबत्ती को देखते हैं। हालाँकि अगरबत्ती को हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भगवान की स्तुति, पूजा, आराधना में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन शास्त्रों में इसको वर्जित माना गया है, क्योंकि अगरबत्ती की जो डंडी होती है वो बांस की बनी होती है और हमारे शास्त्रों में बांस को जलाना वर्जित माना गया है। अक्सर आपने देखा होगा कि अगरबत्ती मंदिरों में कम, मुर्दा घरों में अक्सर जलाई जाती है। जब भी आप मुर्दा अपने घर में या आपकी के आसपास के घर में किसी की मृत्यु होती है तो वहाँ पर अगरबत्ती ही जलाई जाती है, ना कि धूप बत्ती। भाई अगर स्वप्न शास्त्र की बात माने, अगर आप सपने में जलती हुई अगरबत्ती देखते हैं तो ये अशुभ संकेत होता है। यह संकेत होता है कि आने वाले समय में आपके प्रियजन या आपके साथ में कोई घटना हो सकती है। यह दुर्घटना भी हो सकती है जिसमें आपको हल्की फुल्की चोट के अलावा आपकी मृत्यु तक के चांस हो सकते हैं। इसलिए जब भी ये सपना आपको आए तो तुरंत सावधान हो जाइए और इस सपने को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने माध्यम से पहुंचाएं, ताकि इस सपने का जो असर है आपके जीवन पर लगभग समाप्त हो जाए। भैया बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में अगरबत्ती खरीदते हुए देखते हैं तो ये शुभ सपना होता है। यह सपना हमें बताता है कि आने वाले भविष्य में हमको गुप्त आमदनी के स्रोत मिलेंगे, हमको नए आय के स्रोत हमारे जीवन में उत्पन्न होते हुए दिखाई देंगे। इसलिए जब भी आपको अगरबत्ती वाला खरीदने वाला सपना आए तो किसी को ना बताएं। अगर आप सपने दूसरों को बताते हैं तो इनका प्रभाव कम हो जाता है या लगभग समाप्त ही हो जाता है। भैया बात कर लेते हैं, अगर आप देख रहे हैं कि आप अगरबत्ती से भगवान की आरती वगैरह कर रहे हैं तो ये शुभ संकेत होता है। इसका मतलब होता है कि आपकी प्रवृत्ति धार्मिक होने वाली है। अगर आप एक अधार्मिक व्यक्ति या नास्तिक व्यक्ति हैं तो आपकी प्रवृत्ति जो है धार्मिक होने वाली है और आपकी श्रद्धा भगवान के प्रति बढ़ने वाली है। आप एक पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति हो सकते हैं। भैया बात कर लेते हैं, आप अगरबत्तियों को ऐसी जगह पर अपने आप को लगाते हुए देखते हैं जहां पर आप शायद ही अगरबत्ती या धूप बत्ती को लगाते हों। अगर ऐसा आपको सपना आए तो यह शुभ सपना होता है। यह सपना आपको धनहानि की ओर संकेत देता है। यह सपना हमें बताता है कि आने वाले समय में हमको धनहानि हो सकती है। भाई बात कर लेते हैं, अगर आप देखते हैं कि अगरबत्ती आपके सामने कोई दूसरा व्यक्ति जला रहा है और ये व्यक्ति आपका शत्रु है तो ये अशुभ संकेत होता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार ऐसा जब भी व्यक्ति को सपना आता है, इसका मतलब होता है आने वाले समय में उसके शत्रु उसके विरुद्ध षड्यंत्र करने में कामयाब हो सकते हैं। यह सपना हमें बताता है कि हमको सतर्क रहना चाहिए और ख़ासकर उन लोगों से जिनसे को हमको सबसे ज़्यादा खतरा रहता है। भाई अब बात कर लेते हैं, अगर आप देख रहे हैं कि आपका अपना कोई अगरबत्ती जला रहा है तो ये थोड़ा अशुभ होता है। इसका मतलब होता है कि आपके अपने ही आपके साथ कोई भीतरघात करने की सोच रहे हैं, इसलिए आप अपनों के प्रति आंख बंद करके भरोसा मत करिए। हालांकि ऐसा हम नहीं कहते कि आप अपने अपनों पर भरोसा करना ही बंद कर दीजिए। हमारे कहने का मतलब ये है कि कोई ऐसे व्यक्ति होते हैं जो आपके अपने बनकर ही आपके पीठ में छुरा घोंपते हैं। ऐसे व्यक्तियों पर आप नज़र बनाए रखें तो आपके जीवन में भलाई होगी। भाई अगर खुद को आप अगरबत्ती जलाते हुए देखते हैं या उसमें आग लगाते हुए देखते हैं तो ये शुभ संकेत होता है। इसका मतलब होता है आने वाले समय में आप अपने विरोधियों को पराजित कर सकते हैं और जिसकी वजह से आने वाले भविष्य में निश्चित तौर पर आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिल सकता है। उम्मीद करते हैं छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिख दें। Thank you for watching.